हेलो दोस्तों, healthy INDIA में आपका स्वागत है। आज मैं आपको चाय बनाने का तरीका बताऊँगी। अगर आपको एक कप चाय बनानी है तो आप आधा कप पानी को उबाल लीजिए और फिर उसमें आप आधा चम्मच चाय, एक कप चीनी और ये चौथाई से भी कम चम्मच ये जो मैंने पाउडर बनाया है चाय का, इसे हम चाय मसाला भी कहते हैं, ये डाल लीजिए। जब आपकी चाय चीनी में और मसाले में इसमें खूब पानी में उफान आ जाए तो आप आधा कप दूध डाल लीजिए। आपकी चाय तैयार है। सर्दी में आप चाय एक अदरक का टुकड़ा और पाँच छः तुलसी के पत्ते डालकर ही बना सकते हैं, क्यों? क्योंकि अदरक हमारे खाने को पचाता है और खांसी जुकाम में भी आराम देता है और तुलसी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो सर्दी जुकाम से लेकर हमारे शरीर की कैंसर तक की बीमारी को ठीक करते हैं। अब मैं इसके मसाले बनाने का आपको तरीका बताऊँगी। आप हरी इलायची सोलह ले लीजिए, दालचीनी का टुकड़े आप चार ले लीजिए और काली मिर्च आप साठ ले लीजिए। इसमें मैंने हरी इलायची, दालचीनी और काली मिर्च डाली है, जो मैंने आपको इसकी मात्रा बताई है। हरी इलायची सोलह, दालचीनी के टुकड़ा चार और काली मिर्च साठ। इन तीनों चीज़ों को मिलाकर आप इनका पाउडर बना लीजिए और जब भी आप चाय बनाएं इसमें से आप थोड़ा सा पाउडर डाल दीजिए, आपकी चाय बहुत टेस्टी लगेगी और इनके डालने से आपके शरीर में कोई नुकसान भी नहीं होगा, क्योंकि दालचीनी हमारे शरीर में पाचन शक्ति को बढ़ाती है और सर्दी जुकाम को भी ठीक करती है। काली मिर्च तीन चार काली मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा अगर आप इसकी चाय बनाकर पिए तो आपकी सर्दी जुकाम में भी आराम होगा। हरी इलायची, हरी इलायची का टेस्ट बहुत अच्छा होता है और यह अलग ही इसका टेस्ट में जो आप चाय में डालोगे, आप खाली भी एक दो हरी इलायची डाल लीजिए तो इसका टेस्ट आपको बहुत अच्छा लगेगा और इसे डालने से हमारे शरीर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सब कहते हैं कि चाय से नुकसान होता है, पर चाय पीने से अगर आप दिन में दो कप चाय पिए तो दिन में आप सात आठ गिलास पानी पी लीजिए, इससे आपकी शरीर पर चाय पीने का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर आपको मेरी है चाय और चाय के मसाले की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.